हमारे साथ में भंते डॉक्टर उदय नारायण जी जुड़े हुए हैं और साथ में बड़े भंते हैं। भंते जी यहाँ 21 तारीख को एक कार्यक्रम में आए थे, उसकी एक वीडियो team22 पे हमने लगाई है। उसके बारे में भंते जी ने संज्ञान लिया और आज भंते जी अपनी बात उसके बारे में कहेंगे। भंते जी, सबसे पहले आप दोनों भिक्खु अपना परिचय दें।
हमें भंते डॉक्टर संगरतन मैत्रेय कहते हैं और ये धम्म के काम में ही रात दिन दौड़ते रहते हैं लोगों को जोड़ने के लिए।
जी भंते जी।
हाँ, यही हमारा कार्य है।
हाँ।
मेरा नाम भंते डॉक्टर उदयनशील और मैं भी 24 घंटे हमारा जो होता है धम्म के कार्य में ही होता है, प्रचार प्रसार और शिक्षा देना धम्म के लिए।
भंते जी, यहाँ जो एक महिला है डॉक्टर इंदू चौधरी, जो बड़ी पूर्वी उत्तर प्रदेश है उसकी सामाजिक कार्यकर्ता रही हैं और इंग्लिश की एसोसिएट प्रोफेसर हैं, जो उनके फेसबुक से पता चलता है बीएचयू में। काफी दिनों से वो तो हमारे महापुरुष उनके जन जागरण का कार्य कर रही हैं। बड़ी अच्छी अच्छी उनकी वीडियो भी आती हैं, काफी लोगों को वो पसंद भी आती हैं। तो दिल्ली में 21 अगस्त को संडे के दिन उन्होंने यहाँ पर निलोठी गांव में एक अपने संगठन के कार्यालय का उद्घाटन किया और अपने संगठन का उस दिन उद्घाटन किया। उस संगठन के उद्घाटन में जो वीडियोज और जो पिक्चर आई हैं, जो फोटो आए हैं, उसमें आप दोनों के साथ एक भिक्खु और भी हैं। तो उसका एक वीडियो team22 पे बनाया गया, जिसमें ये कहा गया कि अगर कोई समाज का बुद्धिजीवी इस तरह से नए नए संगठन बनाएगा और पुराने संगठनों के बारे में कुछ नहीं बताएगा तो फिर समाज का क्या होगा अगर बुद्धिजीवी ऐसे करेंगे। तो ये सवाल हमने उनसे पूछे, उसमें हमने भिक्खुओं का भी जिक्र किया और आपने इस बारे में संपर्क किया कि आपका जो पक्ष है वो आप खुद रखना चाहते हैं। तो मैं चाहता हूं कि आप सभी लोगों को अपना पक्ष रख के बताएं कि वहां आपने जो नया संगठन खुला है उसके बारे में क्या बातचीत वहां हुई।
आ, उस दिन हम लोगों को वहां जब गए तो हमने ये सोचा कि उनको समझाएंगे, कुछ चर्चा करेंगे बैठ करके। हमें यह क्लियर रूप से मालूम नहीं था कि ये संगठन इन्होंने कब बनाया और कब शुरुआत की थी। तो ये भंते जी हमारे साथ हैं, तो एक संपर्क था भंते जी का, तो भंते जी के साथ हम लोग गए तो उनसे अपने।
बहुत बिज़ी थी, कुछ बातों का जवाब दिया, कुछ बातों का जवाब नहीं दिया उन्होंने। करुणा, वो करुणाकर भंते जी थे, उन्होंने उसका ओपनिंग किया। हम लोग तो बाहर बैठे रहे, हम लोग ओपनिंग में तो नहीं किया, उन्होंने उन्होंने ओपनिंग किया। उसके बाद करुणाकर भंते ने खूब उनको सवाल किए, फटकार भी लगाई, तो उन्होंने फोन भी काट दिया, जवाब नहीं दिया। बहुत सारे क्वेश्चन किए, लेकिन वो कुछ बोली नहीं है। <clears throat> हम लोग ये चाहते थे कि उनसे बात करें और पूछें कि भाई आप अलग से क्या करना चाहते हैं, हम आपका सहयोग करेंगे अगर वो सही वे पे है तो। लेकिन अगर सही वे पे नहीं है, जो हमारा भिक्षु संघ और उपासक संघ है, अगर ऐसे भिक्षु नहीं पैदा कर सकते आप, ऐसे उपासक नहीं पैदा कर सकते, तो क्या करते हैं? क्योंकि इस तरह से पिता वही होता है <clears throat> जो संतान पैदा कर सके और उनको लायक बना सके। और अगर किसी भी कार्यक्रम से न भिक्षु पैदा हो रहे हैं, न उपासक पैदा हो रहे हैं, तो फिर क्या हो रहा है? ये परंपरा जो बनती चली जा रही है, लोग नए नए संगठन बना लेते हैं, वह सिर्फ पद पैसा प्रतिष्ठा का कंपटीशन है। यह यह व्यवस्था मनुवाद की व्यवस्था है। पैसे का जो पूंजीवादी या पद का जो ये पूंजीवादी जो कंपटीशन है, ये पूरा मनुवादी व्यवस्था पे लोग उलझे हुए हैं कि मुझे पद मिल जाए, मैं राष्ट्रीय अध्यक्ष बन जाऊं और मेरा नाम हो जाए। यह जो राग द्वेष और मोह की वृत्ति है, यही तो भगवत से दूर रखती है हमको, ये संसार में उलझाए रखे हुए आपस में झगड़े पैदा कर रही है। तो हम उनसे सवाल करना चाहते थे, कुछ बातें करना चाहते और हम लोग समझाते हैं लोगों को जा जा करके, लेकिन वो भीड़ भाड़ में इतना बिजी थी कि वो बातचीत नहीं की। तो हम लोग थोड़ी देर रुके और हम चले आए। बहुत से बहुत हम लोग रुके होंगे, आधा घंटा रुके हम लोग, फिर वापस आ गए हम लोग, तो वहाँ खाना भी नहीं खाए। बाद में हमने कहा, बोले कि खाना आप लोग तो तैयार हो रहा है, तो वो खाना तीन चार बजे हम, ये कोई तरीका है भिक्षुओं को खाना जो है ये इतने टाइम दिया जाता है, ये तो कम से कम सीखो। और जब हम अपनी संस्कृति को नहीं सीखें तो हमारे कार्यक्रम कैसे हो रहे हैं? हम अपनी संस्कृति को तो पहले सीखें, और जब हम अपनी संस्कृति के अनुसार नहीं चल रहे हैं, वो तो फिर हमारा पूरा एक मनुवाद के रास्ते पर ही है। सिर्फ देवताओं को, पाखंड को, कर्मकांडों को गाली देने से कुछ नहीं होगा। हमें अपनी संस्कृति खड़ी करनी पड़ेगी। अगर हम अपनी संस्कृति नहीं खड़ेंगे तो ऐसा होता है ना, जैसे कि आ, कहना नहीं चाहिए लेकिन थोड़ा समझाने के लिए कहना पड़ता है। अगर भूकने वाले खड़े होते हैं पशु, तो सिर्फ वही खड़े होते हैं, भूकने वाले उनके साथ में, गाना सुनने वाले खड़े होते हैं, सिर्फ बजाने वाले संगीत वाले। तो हमारे साथ कौन खड़े हो रहे हैं? अगर हम चीखते चिल्लाते हैं तो हमारे जैसे तो खड़े हो जाते हैं, और हमारे साथ कहाँ लायक लोग खड़े होते हैं? हमें लायक लोग पैदा करने हैं, लायक लोग अपने साथ खड़ा करना है। चीखने चिल्लाने से खाली चीखने चिल्लाने वाले खड़े होते हैं, वहाँ हमारी संस्कृति के लोग कहाँ खड़े होते हैं, जिनमें सभ्यता हो, जिनमें विनम्रता हो, जिनमें मंगल मैत्री की भावना हो, जिनमें अहंकार ना हो। कैसे संभव होगा कि हमें जो फूट पड़ी हुई है अलग अलग अरे भाई देखिए, संघ का मतलब एक ऐसी व्यवस्था होती है जिसमें सब कुछ हमारा शासित रहता है। और अगर हम ऐ, ऐसे संगठन बना रहे हैं तो वो संगठन में व्यवस्था कहाँ है कि सभी लोग शासित हो जाएँ, सभी को सब तरह के
तो भंते जी, ये जो आपने उनको समझाया और एक बुद्धिजीवी अगर भिक्खु के कहने को भी नहीं मान रहा है या उसके प्रश्नों के जवाब नहीं दे रहा है तो समाज को क्या करना चाहिए? क्योंकि ये तो बड़ी गहरी समस्या है कि कोई व्यक्ति अपने आप को बुद्धिजीवी कहे और वो भिक्खु के सवालों के जवाब भी ना दे।
हाँ तो हमें थोड़ा क्या है कि दो तीन बार उनके संपर्क में और आना पड़ेगा। ऐसा नहीं है भगवान बुद्ध जाते थे, पहली बार कुछ नहीं दिया, दूसरी बार नहीं, तीसरी, धीरे धीरे करके अब इतना तो है कि उनमें स्वतः तो विनय है, वो अपने हृदय से तो विनय का तो करती हैं, मतलब जैसे अभिवादन करना है उतना है। अब पूरा का पूरा नहीं है तो थोड़ा आगे सीखेंगे, सिखाएँगे, हम लोगों का कर्तव्य है।
अपना मोबाइल वो टार्च जला।
और उनको थोड़ा <clears throat> और आगे हम करेंगे, हम भी विनय पूर्वक उनसे वो करेंगे कि भाई उपासक हैं तो हम आपको सम्मानित करें उपासक की तरह।
तो भंते जी, ये जिस तरह से ये समाज के अंदर पूरे ये बुद्धिजीवी लोग बिखरे हुए हैं अलग अलग तो ये जिस तरह से नए नए संगठन बनाते जा रहे हैं या जो पुराने संगठन हैं उनमें ये जान लगाते जा रहे हैं और उसका परिणाम कुछ आ नहीं रहा है और जो परिणाम आ रहे हैं उल्टे आ रहे हैं तो ऐसी दशा में क्या उम्मीद दिखाई देती है?
हम्म। आ, इसी दशा में उम्मीद हम ये करें, हम भिक्षु लोगों की कमी है। जितने भिक्षु हैं वो अपना फ़ोटो चमकाने के लिए सिर्फ़ अपना वीडियो बना के डाल देते हैं और लोगों को बटोर करके अपना पद, पैसा, प्रतिष्ठा प्रतिष्ठा के लिए अपना रहते हैं। हम भिक्षुओं को चाहिए कि हम रात दिन जिस तरह से हम लोग लोगों को समझाने को निकले हुए समझाएँ, ज़्यादा फ़ोटो ज़्यादा वीडियो डालने का सिस्टम खत्म करें हम लोग। जब तक भिक्षु ये जिस तरह से हम लोग चारिका में रहते, रात दिन घूमते रहते हैं, लोगों को समझाने के लिए हर संगठन के पास जा रहे हैं हम लोग। और बहुत आज ही हमारे पास एक संगठन आया था यहाँ, उसके पास सत्रह हज़ार लोग हैं। हमने उसको आज तीन चार घंटा समझाया, वो आ गया रास्ते पे। उसने कहा भंते जी हम ज़रूर आपसे प्रशिक्षण लेंगे, आपसे साथ जुड़ेंगे। और वो अभी इतवार को फिर आएगा, हम उसको पूरी टीम को बुला रहे हैं। तो इस तरह से हम जितने संगठन हैं उनसे मिलने जाते हैं, हम कोई वीडियो नहीं डालते बना करके। और जो व्यक्ति वीडियो बना के डालता है असली में वही दिखावा करता है, वो काम नहीं करना चाहता, इसलिए दिखावा करता है। तो हमको ऐसे भिक्खु को छटनी करनी पड़ेगी जो भिक्खु ज़्यादा वीडियो डालते हैं।
और जो काम नहीं करते हैं। कितने संगठनों को जोड़ा उन्होंने अपने साथ, कोई संगठन के साथ जुड़ता नहीं है और खाली अकेले घूमते रहते हैं इस तरह भिक्षु।
चलिए
तो
चलिए, ये तो अच्छी बात है कि आप क्या बोलते हैं भगवान बुद्ध की तरह जमीन पे पूरे दिन भाग दौड़ के और कुछ लोगों को दोबारा से जो भगवान बुद्ध का संघ था उसको समझा रहे हैं। भंते जी और कुछ कहना चाहेंगे?
नहीं, बस इतना ही है। हम लोगों की भी कमी है और कुछ उपासक भी की कमी है, दोनों की कमियां हैं। वो अपन बैठ करके पूरा उसका करते रहते हैं तैयारी। हम किसी से बैर नहीं पाले, कोई हमसे बैर ना पाले, और इस बैर को निकालना ही धम्म का कार्य है। हम बार बार मौका दें उनको, जब तक कि वो पूरी तरह से हमें घुल मिल ना जाए, एक ना हो जाए, तब तक हमें अवसर देता रहना चाहिए, क्योंकि अपने ही लोग हैं, नादान लोग हैं, कंकड़ पत्थर नहीं।
पर भंते जी ज्यादा ज्यादा मौका आप देंगे तो वो आपको कमजोर नहीं समझ लेंगे कि आपकी कोई, आपका कोई मतलब है, आपकी कोई गर्ज है, आपका कुछ, आपको कुछ चाहिए जो बार बार आप उनको कह रहे हैं। तो एक अगर लगातार मौके देते रहेंगे और वो नहीं सुधरेंगे तो समय हमारे पास कहाँ है।
ये हमारा पहला मौका है जिन जिनके पास हम गए थे, पहला मौका हम उनसे मिलने गए थे, हम इससे पहले कभी मिले नहीं उनसे। लेकिन चूंकि भंते जी ने बताया कि ऐसा ऐसा कार्यक्रम है और चलो चलना है, अपन को समझाना है, उनको चर्चा करेंगे, तो पहला मौका था। दो तीन मौके और देंगे, चर्चा करेंगे उनसे,
ये अच्छी बात है भंते जी। मैं उम्मीद करता मैं उम्मीद करता हूँ कि जल्दी ही सारी बातें ठीक हो जाएं और हमारे जो दुख हैं वो दूर हो जाएं।
तीन मौके देंगे उनके। हाँ
आपका बहुत बहुत साधुवाद है। वंदामी भिक्खुगण।
ठीक।
जब हम यहाँ जुड़ने और जोड़ने के लिए आ गए हैं और पुराना संघ और जो बाबा साहब Ambedkar ने हमको सम्यक समाज संघ 1927 में जो आदेश दिया, संघ के तहत में काम करना है, तो दोनों महापुरुष हमारे बार-बार कहते हैं कि हमको संघ में काम करना है। आज एक बड़ी गंभीर समस्या है कि आपको समाज के बहुत सारे लोगों से दो-दो हाथ करने पड़ेंगे और जिनको आप बुद्धिजीवी कहते हो उनसे आपको चार-चार हाथ करने पड़ेंगे, क्योंकि वो बिना चार हाथ किए हुए मानेंगे नहीं। पर प्यार से करना है, समझा के करना है, बार-बार लिखित करके करना है, समझ के करना है और जानकारी लेके करना है। क्योंकि बुद्धिजीवी को जब तक आप जानकारी नहीं देंगे या उसको सवाल जवाब नहीं करेंगे वो मानेगा नहीं और आपसे खामे खा के रेफरेंस भी मांगेगा। 21 तारीख की घटना है दिल्ली की। एक महिला जो पूर्वी उत्तर प्रदेश में बड़ा अच्छा काम कर रही थी, नाम है उनका डॉक्टर इंदु चौधरी। नाम हम इसलिए ले रहे हैं क्योंकि उन्होंने सामाजिक काम करने की घोषणा की। 21 तारीख को दिल्ली में, जो यहाँ दिल्ली का नॉर्थ साउथ एरिया है, उसमें एक निलोठी करके गांव है, वहां उन्होंने एक कार्यक्रम लगाया और एक उन्होंने अपने संगठन का आगाज किया, आरंभ किया बाकायदा फीता कटवाकर। और उन्होंने कहा कि राजनीति, जो उनके फेसबुक में लिखा हुआ है कि राजनीति सत्ता तभी स्थायी रह सकती है जब बाकी सत्ता मिले, पर हम राजनीतिक सत्ता में नहीं जा रहे। वो स्टेटमेंट क्या है, क्या देना चाहती हैं, बहुत लंबे लंबे उनके भाषण होते हैं, स्टेटमेंट होते हैं। तो सभी लोग ऐसा मानते हैं कि बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी की, जैसा कि उनके फेसबुक के प्रोफाइल पे लिखा हुआ है, वो एसोसिएट प्रोफेसर हैं और लगातार जैसा उन्होंने कहा कि वो कुछ सालों से सामाजिक काम कर रही हैं। हमने भी उनकी कुछ वीडियो देखी हैं। तो समाज की महिला है और समाज की महिला जब समाज का काम करे या समाज का कोई नर कोई समाज का काम करे तो समाज की जिम्मेदारी है कि उसका आकलन करे, गूंगे बहरे की तरह रटके सुन के ना बैठे और ना वाहवाह करे और ना ही ये कहे कि बहुत ज्यादा खराब है, पर उसकी सही तरह से समीक्षा करे। समीक्षा मतलब समीक्षा, और रोज करे। अगर आलोचना है तो आलोचना करे और प्रशंसा है तो प्रशंसा करे। अच्छा काम है तो वाहवाह करे, साथ दे, और खराब काम है तो कंडेम करे और कहे कि ये काम खराब है। एक और नया संगठन 21 तारीख को खोल दिया। 100-200 संगठन पूरे भारत में हमारे आज भी खुलते रहते हैं। कुछ लोग ऐसे हैं जो अनजान हैं, कुछ लोग ऐसे हैं जो जिनको एमएलए एमपी बनना है, पर कोई एसोसिएट प्रोफेसर जो अपने आप को बुद्धिजीवी कहे और जिसने समाज को पढ़ाने का बहुत तेजी से काम किया हो या समाज को पढ़ाने की जिम्मेदारी ली हो, अगर वो संगठन खोलता है तो कुछ सवाल लोगों को करने चाहिए। और वहां जो मीडिया के लोग थे, सवाल तो उनको करने चाहिए, भाई कैसा मीडिया चलाते हो, क्या तुम ही कार्यक्रम करा रहे थे, क्या क्या सहयोग करते हो। और जो भिक्षुओं ने वहां पर मोमबत्ती जलाई और जिन्होंने वहां पर त्रिशरण पसील किया, उनको सवाल करने चाहिए थे, और जो जनता वहां आई उनको सवाल करने चाहिए थे। हालांकि बहुत थोड़े लोग थे और जो महिलाएं थी वो घर की महिलाएं थी। एक आध महिला ऐसी थी जो नारे वारे लगा लगाती हैं या जोशीले अंदाज में रहती हैं। तो मुझे ऐसा लगा कि वहां समझदार लोगों की कमी रही, पर वहां तीन भिक्षु मुझे दिखाई दिए उस वीडियो में और बोर्ड भी लगा, और कुछ चंद लोग, 10-20 लोग होंगे जहां उद्घाटन हुआ।
सवाल ये बनता है कि आपने जब सामाजिक काम कर रही हैं और सामाजिक काम का आपने ज़िम्मेदारी ली है तो कौन सा नया सामाजिक काम का संगठन बना रही हैं आप? सारे सामाजिक कामों के संगठन पहले से ही बने हुए हैं और आप बुद्धिजीवी हैं। तो आपको ये बताना चाहिए कि आपने नया संगठन क्यों बनाया और क्यों आपको सामाजिक काम करने के लिए एक भी पुराना संगठन नहीं अच्छा लगा? एक भी पुराना संगठन आपको भाया नहीं। तो आपको अपने भाषणों में सभी संगठनों के बारे में बताना चाहिए कि ये जो उनतीस लाख संगठन है, इनमें से जो भी संगठन आपके क्षेत्र में काम करते हैं, जो भी आपके इंटरेस्ट के हैं, चाहे वो सामाजिक हैं, चाहे वो राजनीतिक हैं, चाहे वो धार्मिक धार्मिक हैं, चाहे वो आर्थिक हैं, चाहे वो लड़कों के दलबल के हैं, या चाहे वो एजुकेशन के हैं, या चाहे महिलाओं के हैं, किसी भी प्रकार का कोई संगठन है, आपने जो संगठन भी आपने बनाया, उस संगठन की तरह क्या आपको उनतीस लाख संगठनों में आपके क्षेत्र में कोई संगठन ही नहीं मिला? क्या आपकी तरह का, आपकी सोच का कोई संगठन ही नहीं था? और अगर नहीं था तो आप बताएँ कि आपकी सोच क्या है और उनकी सोच क्या थी जो आपको पसंद नहीं आई? क्या कारण था? क्योंकि कोई अगर बुद्धिजीवी और जो एसोसिएट प्रोफेसर हो, वो अगर समाज में ये मैसेज देता है कि हम एक नया संगठन बना रहे हैं तो हम जा कहाँ रहे हैं और हमारे बुद्धिजीवी कर क्या रहे हैं? ये सवाल वहाँ भिक्षुओं को भी पूछना चाहिए था कि इतने सारे संगठन है, बहन जी पहले से ही बने हुए हैं, आप ये संगठन खोल नहीं है और हमसे उद्घाटन करवा रही हैं और हमसे त्रिशरण पची करवा रही हैं। और वही भिक्खु दुनिया में समाज को जोड़ने का काम कर रहे हैं और कहते हैं हम समाज को जोड़ेंगे। अरे भाई, जब आप खुद एक और संगठन का उद्घाटन कर रहे हैं, क्या समाज को जोड़ेंगे? कैसे समाज जुड़, जुड़ेगा? और जो पत्रकार वहाँ बैठे हुए हैं, वो खुद वहाँ एक संगठन के उद्घाटन में ज़ोर शोर से लगे हुए हैं, वो क्या सवाल पूछेंगे? तो सवाल आपको पूछना पड़ेगा। सवाल इसलिए पूछना बनता है क्योंकि सामाजिक संगठन जितने भी चल रहे हैं, उनमें दो बातें हैं। या तो ये बताइए कि ये जो सामाजिक संगठन है, ये समाज के संगठन है, ये या ये बताइए कि ये सामाजिक संगठन आपकी अपनी प्रॉपर्टी है। क्योंकि आप जब सामाजिक संगठन खोलते हैं तो समाज से तो पूछते नहीं, समाज का ओपिनियन तो लेते नहीं, समाज को तो बताते नहीं, समाज के पास तो जाते नहीं, समाज को तो आपने कहीं ऐसा बहुमत में या कहीं ऐसा विश्वास में या कहीं ऐसा अपने मत में लिया नहीं, समाज से सवाल जवाब तो हुआ नहीं, और आपने समाज के लिए एक और खोल दिया और पहले से खुले हुए हैं। तो जब समाज के लिए आपने संगठन खोला या समाज के लिए कोई काम करने का खोला, तो समाज की उसमें रजामंदी होनी चाहिए, समाज उसमें कहना चाहिए, समाज के ऊपर थोपना नहीं चाहिए, क्योंकि समाज के लिए बना रहे हैं। और समाज के लोगों को भी खूब अच्छी तरह बढ़ चढ़कर ये सवाल करने चाहिए कि बहन जी, ये जो संगठन है आपने हमारे लिए खोला है, हमसे नहीं पूछा कोई बात नहीं, पर हम आपसे पूछते हैं, अगर ये आपकी प्रॉपर्टी नहीं है, अगर ये आपकी पर्सनल प्रॉपर्टी नहीं है, तो पूछना चाहिए कि बहन जी बाकी जो संगठन थे उनमें क्या दिक्कत है, और नाम लेके बताइए, क्योंकि सारे संगठन सामाजिक हैं, चाहे वो bamcef हो मेसराम ग्रुप की, चाहे वो bamcef हो बोरकर ग्रुप की, चाहे वो bamcef का बदला हुआ नाम हो ताराराम ग्रुप की, चाहे वो पैगाम हो झल्ली ग्रुप का, चाहे कोई भी संगठन हो, चाहे कोई भी बनते हो, आपको बाकायदा नाम लेके, उस संगठन का नाम लेके और जिस व्यक्ति को जो हेड है, जो वहां व्यक्तिवाद का प्रमुख है, उसका नाम लेके आपको पूछना चाहिए, क्योंकि वो समाज की प्रॉपर्टी है तो आपका राइट है, तो उनको जवाब देना होगा और वो जवाब आपको मिलेगा। और अगर वो समाज की प्रॉपर्टी नहीं है और प्राइवेट प्रॉपर्टी नहीं है और आपको सवाल का जवाब नहीं मिलता है, तो आपको एक सवाल का जवाब तो मिल ही जाएगा कि उसमें संगठन में आपका कोई वजूद नहीं है, आपकी कोई नहीं सुनता, आपकी कोई सवाल नहीं सुनता, ना आपसे पूछा जाता, तो आपकी आंखें खुलेंगी। दोनों ही केसेस में आपको अनुभव होगा कि आप जो कर रहे हैं उससे वो चीजें खराब हो रही हैं या अच्छी हो रही हैं। इसलिए ऐसे जो संगठन खुलते जा रहे हैं उनसे नाम लेके बाकायदा पूछिए, क्या दिक्कत हुई, क्या परेशानी हुई, क्यों ये खोला, पिछले वालों में क्या कमी थी, उनकी कमी बताइए। संगठन जब आपस में टूटते भी हैं तो एक दूसरे की कमियां नहीं बताते समाज को। दोनों में से या तो दोनों बुरे होंगे जो टूटे हैं, या एक बुरा होगा या एक अच्छा होगा जो टूटे हैं, पर ऐसा नहीं हो सकता कि दोनों अच्छे हों और फिर भी टूटे। तो इसका मतलब यह है कि आपको ये पहचान होनी चाहिए कि जब संगठन टूटता है तो ये दोनों बुरे हैं या इनमें से बुरा वाला कौन सा है। और जो अच्छा वाला उससे ये पूछना चाहिए कि अच्छे वाले, अगर तू अच्छा था तो टूटा क्यों, तुझे क्या चाहिए था जो टूटा। ये जब तक आप पूछेंगे नहीं, जब तक जानेंगे नहीं, तब तक आप मेहनत करते रहेंगे। वो मेहनत ऐसे होगी जैसे बाल्टी में नीचे पैदा ही नहीं है और आप ऊपर से टोंटी चला के बाल्टी भरने का इंतजार कर रहे हैं। ये समण संघ भी कामयाब नहीं हो पाएगा, ये ध्यान रखना, क्योंकि उसके बोर्ड में जो डॉक्टर इंदु चौधरी हैं, मैं इस वीडियो में उनका वो स्नैपशॉट भी डालूंगा जो पीछे लिखा हुआ है, उसमें वन प्लस टेन भी लिखा हुआ है। ये वन प्लस टेन का जो फार्मूला है ये समण संघ की इजाद है। हालांकि समण संघ कोई कॉपीराइट नहीं रखता, कोई भी आदमी काम कर सकता है, पर आपको अगर संघ का फार्मूला वन प्लस टेन का चाहिए था तो ले लेते, पर आप संघ में काम कर लेते, ले लेते, फार्मूला बना लेते अगर आपको सामाजिक काम करना है। पर संघ किसी को इनवाइट पर्सनली तो देता नहीं, ओपन इनविटेशन रहता है। अगर आपने संघ का वन प्लस टेन का फार्मूला देखा और सुना और जाना या किसे है तो संघ की भी नॉलेज रही होगी।
तो कम से कम संघ की तो सोचती, आप तो प्रोफेसर हैं, और भी बहुत सारे लोग हैं जो ये बुद्धिजीवी कहलाते हैं, इनमें पत्रकार आते हैं। एक भी पत्रकार किसी भी व्यक्ति से एक प्रश्न मैंने नहीं देखा जो उसने कहा हो कि भाई आप अलग काम क्यों कर रहे हो। वो दूसरे लोगों के एजेंडे तो पूछते हैं उनसे, जो एजेंडा रिपल्सन का है, जो प्रतिकार का है, जो झगड़ा पैदा करने का है, जो वाद विवाद का है, और जिस एजेंडे से हमको नुकसान होता है, वो बातें तो पत्रकार पूछते हैं, क्योंकि उनसे वीडियो बिकती है, पैसा आता है। पर किसी भी संगठन, किसी भी नेता, किसी भी सामाजिक जो S C S T O B C या जो समण लोग हैं, उनसे कभी ये पसंद सीधा नहीं किया उनके मुंह के आगे माइक लगा के कि तुम अलग-अलग रहते क्यों हो, तुम अलग-अलग काम करते क्यों हो। इसलिए समाज की जिम्मेदारी है, आप लोगों की जिम्मेदारी है, क्योंकि नुकसान भी आपका है और फायदा भी आपका है। तो आपको फेसबुक पे लिख, लिख के पूछना चाहिए, आपको ट्विटर से पूछना चाहिए, आपको फोन करके पूछना चाहिए, उनका कोई फॉलोवर मिले तो उससे पूछना चाहिए ये अलग-अलग क्यों है भाई, कैसे अलग-अलग है, क्योंकि खुलने ही नहीं चाहिए। अब हम इतने दिन से पंद्रह महीने से लगातार बताते जा रहे हैं कि संगठनों से हमें नुकसान हुआ है और ये नुकसान का काम फिर भी चल रहा है, और कोई बुद्धिजीवी करता है तो कहाँ माता पीटने जाके अपना किसको कहें। तो आपको बुद्धिजीवी से चार हाथ करने के लिए तैयार रहना चाहिए। जो बुद्धिजीवी नहीं है वो तो दो में मान जाएगा, पर बुद्धिजीवी तो ना माने इतनी आसानी से। वो तो एक बुद्धिजीवी मेरे को मिला अब से करीब चार साल पहले, फोन पे चालीस पैंतालीस मिनट में कन्विंस हुआ, और अच्छे अच्छे उसको कन्विंस नहीं कर पाते। मेरा दोस्त रहा पिछला बीस साल से, बड़ा नेता हो गया, तो वो कहता है कि संविधान ने हमको अलग-अलग पार्टी बनाने की इजाजत दी है। अब मैं क्या कहूं, जिस व्यक्ति ने संविधान बनाया है उसने समण संघ दिया है, उसने सम्यक समाज संघ दिया है, और वो डॉक्टर Ambedkar की अथॉरिटी है। डॉक्टर Ambedkar के ऊपर किताबें लिखी हैं, डॉक्टर Ambedkar के ऊपर मोटा मोटा ग्रंथ लिखे हुए हैं, और वो लाइन नहीं पड़ी कि उन्नीस सौ सत्ताईस में डॉक्टर कहते हैं, डॉक्टर Ambedkar कहते हैं कि सम्यक समाज संघ बनाना है, और कहाँ लिखा है कि डॉक्टर Ambedkar ने ये कहा हो कि संगठन बनाने हैं। पर आदमी अपने मतलब की बात ढूंढता है, ढूंढे अच्छी बात है। तो हम समाज के लोग हैं, हमें भी अपने मतलब की बात ढूंढनी चाहिए कि पैसा देंगे जब इकट्ठे होके आओगे तब, समर्थन देंगे जब इकट्ठे होके आओगे जब, वरना ना हम पूछेंगे ना समर्थन देंगे, और ना हम तुम्हारी कोई वैल्यू है, और ना तुम्हारी बाद में मूर्ति लगाएंगे, और ना तुम्हारा बाद में नाम लेंगे, और अभी भी नहीं लेंगे, क्योंकि तुम सारे इकट्ठे होके नहीं आ रहे, हमें मरवा रहे हो। ये सवाल लगातार पूछते रहना चाहिए। अगर ये सवाल हम लगातार नहीं पूछेंगे, हमें बचाने वाला कोई मिलेगा नहीं। ये सारे काम हमें खुद करने पड़ेंगे, कोई भी काम करने के लिए नहीं आने वाला है, हम ही करेंगे। इसलिए बार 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 सब पूछें, कहें, इस बात को जानें। संघं नमामि, जय भीम, नमो बुद्धाय।
Sura mere majjapamma daṭṭhāna veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ शरणं गच्छामि।